हेलो एरवन, क्या हाल चाल, वेलकम तो माई चैनल, सो गाईज, NCRT रिव्यू, जो की मैंने 2021 में लॉंच किया था, बहुत अमेजिन सक्सेस था, अब वो सीडीज हमने फिर से लॉंच कर दिया 2023 में, with more detailed analysis, जिसमें हम old NCRT plus new NCRT दोनों को cover कराने वाले हैं, हम साथ ही उसके PYQs करेंगे, साथ ही उसके exemplar करेंगे, और ideally यह course कल से ही start हो जाना चाहिए था, बट यहाँ पर थोड़ा मैंने miscalculate कर लिया, और यह course कल से start होने की वज़ाए, second of July को start होगा, reason उसका मैं समझा देता हूँ, एक तो कि मैं travel कर रहा था, I was in Georgia, for my students who are going for abroad, तो उनके लिए थोड़ी लगवग करनी पड़ी, थोड़ी मेहनत करनी पड़ी, और 26 को मैं वापस ही land किया, तो classes possible नहीं हो पाई, दूसरा उससे भी वड़ा कारण है, कि मैं अपने, जैसे हर इंसान का एक aspiration होता है, ठीक है, तो मेरा भी एक सपना था, जो कि बहुत जल्द पूरा होने वाला है, तो 2nd of July को ही, जिस दिन से आपकी class start होने वाली है, I am very happy to announce, मेरी किताब biology funda box है ना, और उससे भी important funda box app launch होने वाला है, जो इंडिया का पहला true smart book platform है, मतलब आप किताब पढ़ सकते हैं, किताब के जिस topic में दिक्कत है, उसका वीडियो देख सकते हैं, जिस topic का practice करना चाते हैं, आप उसको practice कर सकते हैं, app में ही आप अपना किताब भी पढ़ सकते हैं, मतलब आपको reference book चाहिए, या आपको printed किताब चाहिए, तो printed किताब ले सकते हैं, मतलब what not, ये इसके बारे में एक अलग से वीडियो में बात करेंगे, जो funda box है, उसके लिए, ठीक है, तो 5 किताबे हमारी 2nd of July को launch हो रही है, तो इसके वज़ए से थोड़ा ताम जहां में मैं busy हूँ, तो इसलिए मैंने NCRT review को भी 2nd July से ही shift कर दिया है, ठीक है, ये सारी के सारी किताब classes आपकी recording होंगी, दो बजे आपकी सारी recording upload होगी, बहुत simple fund आपकी, जैसे मानलों living world मैंने दो तारिकों किया, ठीक है, उसके बाद उसका PYQ तीन को कर लिया, चार को उसका example है कर लिया, तो तीन दिन का हम एक buffer लेके चल रहे हैं per chapter के लिए, अब इसमें क्या होगा कि हो सकता है, सब कुछ perfect कैसे जा सकता है, एकार class आगे पीछ होगा, इसलिए बेटा मैंने तीन दिन का buffer एक chapter लिया है, क्योंकि अगर मानलों जिस दिन exemplar, exemplar में 10 सवाल होता है, 15 मिनिट की class होगी, PYQ में किसी chapter में 100 सवाल है, तो 2 गंटे class हो जाएगी, किसी chapter में 200 सवाल है, तो 3 गंटे class हो जाएगी, तो हम लोग वैसे manage कर लेंगे, और 3 दिन में आपका एक chapter complete कर लेंगे, और पूरा syllabus जो है, आपका 23 October तक खतम हो जाएगा, वास के सिनारियो ले लो, तो 30 October तक खतम हो जाएगा, तो syllabus completion की आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, हम old NCRT plus new NCRT plus PYQ plus examples सब कुछ complete कर लेंगे, तो जिन्होंने classes देखी होंगे बटा, वो जानते होंगे कि हम कैसे complete करते हैं इसको, तो जैसे एक-एक line, मैंने एक reference class यहाँ पर डाली हो थी, तो एक-एक line NCRT की systematic तरीके से लिखके, highlight करके, scientist के नाम को अलग से table बनाके, हम complete करा देते हैं आपका, तो बहुत amazing series होने वाली है, 2021 है मैंने जब यह series launch की तो बहुत बच्चों ने message किया था कि सर यह series best series अभी तक कि आपकी, और I hope इस बार भी ऐसा ही हो, और सारे question यहाँ से हैं, ठीक है, दूसरा important update बेटा, मेरी funda box ची smart book यह 5 किताबे आ रहे हैं, तो एक 12 की यह किताब जैसे आपको दिख रहा है, वैसे 11 की भी किताब है, ठीक है, उसके बाद physics की pyq, chemistry की pyq, exemplar और biology की pyq और exemplar, अब pyq exemplar में अलग क्या है, बोलोगे आप, तो बेटा, pyq और exemplar में हम सारी, सारी pyq और exemplar के video solution दे रहे हैं, अप में भी तुम practice कर सकते हो, और सिर्फ relevant pyqs हमने डाले हैं 30 साल के, अब लोग क्या होता था, तो 1980 के questions solve कराते थे, microscopy भी questions solve कराते थे, जो syllabus में नहीं आता, उसकी questions solve कराते थे, हमने फाल्तू चीज़े सारी हटा दी, ncrt-centric जो pyqs हैं, वो pyqs रखा, उनका detail analysis रखा, और जो relevant या repetitive question थे, मतलब जो relevant question नहीं थे, और repetitive question थे, उन questions को हटा दिया है, तो ये book भी आप avail कर सकते हैं, 2nd of July को, इसके लिए आपको बस ये wait list join करनी है, initially, for one day, जिस दिन हमारा launch day है, 2nd of July को, हर book पे 50% का discount होगा, तो I think, 600 रुपय की आपकी pyq किताब है, तो आपको 300 रुपय में मिल जाएगी, ये किताब, I guess, 2000 रुपय की class 12 की है, और 2000 रुपय की class 11 की है, तो I think, 11th और 12th दोनों की किताब आपको 2000 रुपय में मिल जाएगी, मतलब 11th एक हजार में मिल जाएगा, 12th की किताब एक हजार में मिल जाएगी, but only for 2nd of July and only if you have filled this wait list, तो अगर आपने नहीं बारा है, तो इसको भर दीजे, जो बच्चे NCRT Review वाली सीरीज में इन्रोल नहीं किया हूँ, भी कर सकते हैं, बटा, सिंपल है, मेरी वेबसाइट पर जाएगी, आनमनी.in, वहाँ पर 2.99 का कोर्स है, NCRT Review मैंने उस पर जादा चार्ज भी नहीं किया, और जान बुझके मैंने 2.99 रखा उसका कि सिंसर वच्चे ही, उस कोर्स में आएं, जो negligible amount पर आपकी पूरी biology की तयारी हम करेंगे. इसी तरह से हम लगे रहेंगे, आपकी biology की पूरी तयारी बहुत systematic तरीके से हम करा रहेंगे. तो अगर मालनों तुम्हारा 30 अक्टूबर तक स्लेवर्स खतम होगे, तो नॉमबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, एप्रिल, तो पांच महिने आपके बास बचेंगे, और इन पांच महिनों में आप इतनी बार revision और test करेंगे, कि आपका biology NCRT का revision 10 बार हो जाएग और आप biology में 360 में 360 marks लापाएंगे, तो फटाफट इसमें enroll कर लीजे, फटना बास की वेटली जोईन कर लीजे और हम मिलते हैं बहुत जल्दी classes में, take care bye and have a great day, thank you